Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों, राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड यानी कि RSMSSB की न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको complete step by step full process बताने वाला हूं कि आप कैसे राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं, Rajasthan common eligibility test ten plus two level के लिए यहाँ पे रिक्वायरमेंट आई हुई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है 12 अक्टूबर 2022 से और इसका लास्ट डेट होने वाला है 11 नवंबर 2022 तक। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए चार सौ रुपये की फ़ी रखी गई है। वहीं ओबीसी एनसीएल कैटेगरी के लिए तीन सौ पचास रुपये की फ़ी रखी गई है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए दो सौ पचास रुपये की फ़ी रखी गई है। दोस्तों यहाँ पे करेक्शन चार्ज है तीन सौ रुपये। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एज लिमिट मिल जाएगी, जो कि यहाँ पे 18 से 24 वर्ष के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और कुछ पोस्ट के लिए यहाँ पे 40 वर्ष तक के कैंडिडेट भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वैकेंसी डिटेल्स मिल जाएगी, जो कि आप चेकआउट कर सकते हैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की वेबसाइट पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे डाउनलोड सिलेबस का लिंक मिल जाएगा और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने से पहले इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लॉगिन और रजिस्ट्रेशन दो ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, जो कि यहाँ पे जन आधार के थ्रू आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर यहाँ पे गूगल के थ्रू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं गूगल पे क्लिक कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। अब दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, आपको यहाँ पे आपकी यूज़र आईडी, आपका यूज़र नेम यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे एक पासवर्ड यहाँ पे जनरेट करना है, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड, उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी इंटर करके आपको रजिस्टर बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड और इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डाल के आपको यहाँ से लॉगिन बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल अपडेट करनी है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम इंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले नेम इंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर कीजिए, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पे टेलीफोन नंबर है तो इंटर कर सकते हैं या इसे छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना पोस्टल एड्रेस इंटर कीजिए, उसके बाद यहाँ पे पोस्टल कोड इंटर कीजिए, उसके बाद यहाँ पे अपनी सिटी, उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आधार का वर्चुअल आईडी नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपडेट प्रोफाइल पे यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्विक सर्च में आपको यहाँ पे डाल के आपको सर्च करना है रिक्वायरमेंट, तो यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट पोर्टल यहाँ पे शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट पोर्टल पे क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑनगोइंग रिक्वायरमेंट में आपको मिल जाएगा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो यहाँ पे आपको अप्लाई now पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का फॉर्म ओपन होके आ चुका है। अब आप जो भी यहाँ पे एडिट या मॉडिफाई करना चाहते हैं तो यहाँ से आप एडिट या मॉडिफाई कर लीजिए।
उसके
उसके बाद यहाँ पे क्या आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से हैं तो यहाँ पे आप येस या नो यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पे इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद यहाँ पे अपना गांव या सिटी का यहाँ पे नाम, उसके बाद यहाँ पे अपना पिन कोड, उसके बाद यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर कर लीजिए। Then यहाँ पे आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स देना है, तो यहाँ पे सबसे पहले अपनी नेशनैलिटी सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप एक सर्विसमैन है तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप स्पोर्ट्स पर्सन है तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आप कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे आपकी एनुअल इनकम आपकी यहाँ पे दो लाख से ढाई लाख से कम है तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप क्या आप निम्नलिखित कर्मचारी के अंतर्गत आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एनी एडिशनल एज रिलेक्सेशन, आपको एज में छूट चाहिए तो यहाँ पे आप उसे भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। Then यहाँ पे आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सेकेंडरी में यहाँ पे आपको अपना हाई स्कूल का डिटेल्स यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट में अपना सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड नेम, उसके बाद यहाँ पे अपना रोल नंबर, उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज, उसके बाद यहाँ पे अपना पासिंग ईयर, उसके बाद यहाँ पे अपना परसेंटेज यहाँ पे एंटर कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकंड नंबर में आप अपना इंटर का यहाँ पे डिटेल्स इंटर कर लीजिए। तो यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी, उसके बाद यहाँ पे अपना सब्जेक्ट, यहाँ पे कौन सा सब्जेक्ट था, पीसीएम था, यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना बोर्ड का नेम, उसके बाद यहाँ पे अपना रोल नंबर, उसके बाद यहाँ पे अपना रिजल्ट, उसके बाद वो यहाँ पे अपना परसेंटेज, उसके बाद यहाँ पे अपना पासिंग ईयर, उसके बाद यहाँ पे अपना कितना परसेंट था वो यहाँ पे इंटर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना ग्रेजुएशन का भी डिटेल्स इंटर कर लेना है। Then यहाँ से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो यहाँ पे अपना फ़ोटो का साइज़ देख लीजिए, जो कि यहाँ पे पचास सौ के बी के बीच में होना चाहिए और जेपीजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे अपना सिग्नेचर भी देख लीजिए, जो कि यहाँ पे बीस से पचास के बी के बीच में होना चाहिए और जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर लेना है।
उसके बाद
दोस्तों यहाँ पे आपको बॉडी मार्क, तो आपके शरीर में जो भी पहचान चिन्ह है आपको यहाँ पे इंटर कर लेना है। उसके बाद then यहाँ से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है।
अब दोस्तों आपके फॉर्म का प्रीव्यू पेज ओपन होके आ चुका है। अब आपने जो भी डिटेल्स फिल किया है उसे आप एक बार चेकआउट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपके फॉर्म में कोई एडिट या मॉडिफाई करना है तो यहाँ से अपडेट पे क्लिक करके आप अपने फॉर्म में एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर नहीं करना है तो यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पे चेक मार्क पे क्लिक करना है। देन यहाँ से आपको फाइनल सबमिट कर लेना है। देन यहाँ से फिर से आपको यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको फाइनल सबमिट कर लेना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे पेमेंट करना है तो यहाँ पे आपके जो भी चार्जेस लगते हैं वो आपको यहाँ पे पे फी पे आपको क्लिक करके यहाँ से आपको पेमेंट करना होगा। अब दोस्तों आप पेमेंट पेज पे आ चुके हैं तो यहाँ पे आपको अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पे आपको पे नाउ पे क्लिक कर लेना है। देन यहाँ से आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करके यहाँ से आपको अपना पेमेंट कर लेना है। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आप अपना यहाँ से फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.